नमस्ते आज के पार्ट में हम सीखेंगे Adjectives of Comparison यानि तुलना के विशेशन तो सबसे पहले हम जानते हैं कि ये Degrees of Comparison क्या होता है आप इन वाक्यों पे ध्यान दीजिए India is a big country यानि भारत एक बड़ा देश है यहाँ पे big एक विशेशन है जो हमें देश के बारे में बताता है कैसा देश? बड़ा देश फिर Canada is a bigger country यानि Canada और भी बड़ा देश है तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि एक शेत्रफल के हिसाब से Canada भारत से बड़ा है तो यहाँ पे मैं एक तुलना कर रहा हूँ Canada और भारत के शेत्रफल में और अंत में रश्या is the biggest country biggest यानि सबसे बड़ा है तो इसका अर्थ है इन तीनों में रश्या का शेत्रफल सबसे बड़ा है तो अब आप इन तीन विशेशनों पे ध्यान दीजिए बिग फिर बिगर और अंत में biggest बिग एक विशेशन है जो हमें देश के बारे में कुछ बता रहा है बिगर भी एक विशेशन है बट जब हम बिगर बोलते हैं तो हम दो देशों के बीच एक तुलना कर रहे हैं और biggest भी एक विशेशन है लेकिन जब हम biggest बोलते हैं तो हम दो से अधिक देशों के बीच तुलना कर रहे हैं तो चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं तो degrees of comparison जो पहले हमने उधारन देखे उसके इसाब से आपको समझ गया होगा कि तीन तरह के विशेशन हो सकते हैं इन्हें अंग्रेजी में positive, comparative और superlative कहां जाता है तो चलिए इनके बारे में देखते हैं positive degree तो एक adjective जो किसी गुण के अस्तित्व का बोध करता है यानि an adjective in its simple form used to denote the existence of a quality इससे हम एक positive degree कहते हैं यूज जो एक no comparison is made यानि इनका उप्योग तब किया जाता है जब कोई तुलना नहीं की जाती तो आप उधारन देख सकते हैं tasty food यानि स्वादिश्ट खाना फिर hot sun यानि गरम सूर्या और cute dog यानि एक प्यारा कुत्ता तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हम किसी गोड के अस्तित्व का बोध कर रहे हैं खाना स्वादिस्ट है सूर्य गरम है कुत्ता प्यारा है यहाँ हम कोई तुलना नहीं कर रहे हैं तो ऐसे विशेशन इन्हें हम positive degree कहते हैं फिर आता है comparative degree तो comparative degree में क्या होता है यह तब इस्तमाल किये जाते है जब दो संध्याओं के बीच तुलना की जाती है used when two nouns are compared तो यहाँ पर उधारन देखिए laurel is thinner than hardy तो यह दोनों एक बहुत ही प्रचलित American TV सीरीज के किरदार है तो यह है laurel और यह है hardy तो यहाँ पर laurel is thinner than hardy का मतलब है laurel hardly से पतला है वैसे ही रित्तिक रोशन इस younger than राकेश रोशन तो इन दोनों को तो आप जानते ही है तो रित्तिक रोशन इस younger than राकेश रोशन का आर्थ है रित्तिक रोशन राकेश रोशन से झवान है और अंत में Apples are sweeter than oranges, यानि same, संद्रे से मीठा होता है, तो अब आप देख सकते हैं, कि यहाँ पे तीन शब thinner, younger और sweeter, ये हर एक शब दो संग्याओं के बीच तुलना कर रहा है, thinner से laurel और hardy इन संग्याओं में तुलना हो रही है, younger से रितिक रोशन और राकेश रोशन इन संग्याओं में तुलना हो रही है, और sweeter से apples यानि save और oranges यानि संत्रे इनके बीच तुलना हो रही है, तो चलिए अब सूपरलेटिव डिग्री देखते हैं, तो सूपरलेटिव डिग्री को हम तब इस्तमाल करते हैं, जब दो से अधिक संग्याओं में हम एक तुलना करते हैं, used when more than two nouns are compared, ध्यान दखिए more than two, यानि दो से अधिक, तो इसके हम उधारन देखते हैं, Bill Gates is the richest person, यानि Bill Gates सबसे अमीर इनसान है, बिलगेट्स अगर आपको पता ना हो, तो ये Microsoft के founder है, तो अब मैं जब ऐसा बोलता हूँ कि Bill Gates सबसे अमीर इनसान है, तो इसका अर्थ यहाँ है, कि मैं Bill Gates को बाकी सब इनसानों के साथ compare कर रहा हूँ, या Bill Gates की तुलना बाकी सब इनसानों के साथ कर रहा हूँ, वैसे ही जब मैं बोलता हूँ, Burj Khalifa is the tallest building, Burj Khalifa एक building है दुबई में, और यहाँ सबसे उची building है, तो टॉलेस्ट यहाँनि सबसे उची तो जब मैं ऐसा बोलता हूँ कि Burj Khalifa is the tallest building, तो मैं बुर्ज Khalifa की तुलना बाकी सब इनसाना कर रहा हूँ, तो इसलिए इसे के richest और tallest इन दोनों को superlative degree में माना जाता है क्योंकि एक से अधिक चीजों की तुलना हो रही है तो अब आपके दिमाग में प्रशना आ रहा होगा कि हम में अगर positive degree के vishishin पता है तो हम उनसे comparative और superlative degree के vishishin कैसे बना है तो इसके भी कुछ rules होते हैं कुछ नियम होते हैं जिनके बारे में हम अब देखेंगे तो इन नियमों के बारे में देखने से पहले हमें syllable के बारे में जानना होगा syllable यानि उच्चार और इकाई तो उच्चार और इकाई इसके बारे में समझते हैं sound of a vowel को हम syllable कहते हैं यानि हमने देखा तब पांच वोवल होते हैं A, E, I, O, U तो A इसकी एक आवाज है E इसकी भी एक आवाज है तो ऐसी आवाज एक शब्द में कितनी बार आती है उससे हमें पता चलता है कि उस शब्द में कितनी syllable है तो यहां पर आप उधारन देख सकते है Free इसमें हमें E की आवाज आती है Free तो इसमें एक syllable है फिर Bio इसमें I और O की आवाज आती है तो इसमें दो syllable है फिर Fire यहां पर आप देखेंगे कि दो वोवल है I और E लेकिन जब हम इसे बोलते हैं Fire तो आवाज सिर्फ I की आती है E की आवाज नहीं आती इसलिए इसमें सिर्फ एक ही syllable है Contribute तो अब हम इसे तीन पार्ट में स्प्लेट करेंगे Con इसमें O की आवाज है Tree इसमें E की आवाज है भले ही यहां पर वोवल आई है बट आवाज हमें E की आती है और but इसमें U की आवाज है और भले ही एक अन्य वोवल है E उसकी आवाज नहीं आ रही है जब मैं but बोलता हूँ तो E की आवाज नहीं आती तो इसलिए इसमें तीन syllable है तो जितनी बार किसी वोवल की आवाज आती है इस चीज को हम और गहराई में देख सकते है पर इतनी ज़रूरत नहीं है आगे हमें जितनी ज़रूरत पड़ेगी उसके लिए इतना काफी है तो चलिए आगे बढ़ते है तो अब एक सिलिबल के शब्द यानि one syllable words उसके लिए हम क्या करते है comparative बनाने के लिए ER add करते है और superlative बनाने के लिए EST add करते है इसके उधारन देखते है sweet यानि मीठा उसका comparative हो जाएगा sweeter यानि ज्यादा मीठा और sweetest उसका superlative होगा यानि सबसे मीठा फिर kind यानि दयालू इसका comparative हो जाता है kinder यानि और दयालू और superlative हो जाता है kindest यानि सबसे दयालू फिर young यानि जवान इसका comparative हो जाता है younger यानि और जवान और superlative हो जाता है youngest यानि सबसे जवान अब कोई positive degree का विशेशन अगर E में अन्तित होता है तो हम comparative बनाने के लिए सिर्फ R एड़ करते हैं और superlative बनाने के लिए ST एड़ करते हैं इसके उधारन देखते हैं Brave यानि बहादुर जैसे आप देख सकते हैं इस चित्र में नीर्जा भानोट इसके उपर एक फिल्म भी आ चुकी है नीर्जा नाम से तो आपको पता होगा कि नीर्जा भानोट ने हवाई जहाज में लोगों को बचाने के लिए बहुत बहादुर ही दिखाई जी तो बहादुर एक विशेशन है उसका अंत होता है E में ब्रेव तो उसके comparative बनाने के लिए हमने बस किवए आर आड किया ब्रेवर यानी और बहादुर और superlative बनाने के लिए एस्टी एड किया यानी ب्रेवेस्ट यानी सबसे बहादूर वैसे ही fine यानी पतला जैसे की ये धागा है इस चित्र में तो इसका comparative हो जाता है finer यानि और पतला और superlative हो जाता है finest यानि सबसे पतला तो अब आपको एक दिक्कत हो रही होगी कि हमने पहले बोलाता कि thin यानि पतला और यहाँ हम बोल रहे है fine यानि पतला ऐसा क्यों इसका उत्तर यह है कि अंग्रेजी में ऐसे बहुत शब्द है जिनका एक ही अर्थ होता है और वैसे ही अंग्रेजी में एक शब्द के अनेक अर्थ भी हो सकते है जैसे कभी-कभी fine का अर्थ होता है कि सब ठीक है आपने लोगों को बोलते हुए सुना होगा I'm fine इसका अर्थ ह है कि मैं ठीक हूँ तो घबानी की जरूरत नहीं है जैसे जैसे आप आगे बढ़ेंगे इस कोर्स में तो आप और शब्द जानेंगे उनके मतलब जानेंगे और आप उनको सरलता से रोज की जीवन में इस्तमाल कर पाएंगे फिर wise यानि बुद्धिमान इसका comparative हो जाता है wiser और superlative हो जाता है wisest इस चित्र में आप देख सकते है डंबल डोर जो Harry Potter नाम की किताब में एक बहुती बुद्धिमान इंसान का किरदार निभाते है ये नियम केवल एक syllable वाले शब्दों के लिए नहीं है उन सभी शब्द के लिए है जिनका अंत e में होता है अब अगर positive का अंत y में होता है और y के पहले एक consonant आता है याद कीजिए कि हमने consonants के बारे में पहले पढ़ा था जो अक्षर वावल नहीं होते हैं वो consonants होते हैं तो ऐसे case में हम y को i से बदलते हैं और comparative बनाने के लिए अंत में er भारी यानी heavy तो उसका comparative होता है heavier तो इसमें y को हमने i से बदला और अंत में er लगाया और उसका superlative होता है heaviest यानी तब से भारी तो इसमें भी y को i से बदला और अंत में est लगाया फिर देखते हैं happy यानी खुश तो इसमें हमने y को वापस i से बदला और er लगाया happier यानी इसका कमपेरेटिव हो जाता है इसे अब ध्यान दे सकते हैं कि हैवी, हैपी, इजी ये एक सिलिबल वाले शब्द नहीं है आप उधारन के लिए इजी देख लीजे इसमें मेरे को ए की आवास दो बार आ रही है तो ये दो सिलिबल का शब्द है तो इसका मतलब ये है कि ये जो नियम है वो केवल एक सिलिबल वाले शब्दों के लिए नहीं है बल्कि उन सारे शब्दों के लिए है जिनका अंत वाई में होता है अगर एक एक syllable वाला शब्द है और उसके अंत में एक consonant आता है और उस consonant के पहले एक वाविल आता है तो हम क्या करते हैं consonant को double करते हैं यानि consonant को दो बार लिखेंगे और फिर उसमें ER जोड़ेंगे comparative बनाने के लिए और ES की जोड़ेंगे सुपरलेटिव बनाने के लिए इसके उधारन आप देख सकते हैं बिग यानि बड़ा तो उसका कमपेरेटिव हो जाता है बिगर यानि और बड़ा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जी एक कॉंसोरेंट है उसके पहले एक वोवल है आई तो हमने क्या किया जी को दो बार लिखा यानि जी को डबल कर दिया और फिर कमपेरेटिव बनाने के लिए और पर बनाने के लिए इसड जोड़ा वैसे ही hot यानि गरम तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यह जो T है वो एक consonant है उसके पहले एक वावल आ रहा है O तो हमने क्या किया T को दो बार लिखा यानि डबल कर दिया उसके बाद उसके बाद उसके एर एड़ कर दिया comparative बनाने के लिए और EST आड़ कर दिया सुपरलेटिव बनाने के लिए और अंत में fat यानि मोटा यहाँ भी same चीज यूज हो रही है comparative हो जाता है fatter और सुपरलेटिव हो जाता है fattest अगर एक two syllable का adjective हैंगी जिसमें दो syllables हो और उसका अंत होता है full less ing ing या ed ed इनने तो हम क्या करते हैं comparative बनाने के लिए उस शब्द के पहले more लिखते हैं और superlative बनाने के लिए उस शब्द के पहले most लिखते हैं चलिए इसके कुछ उधारन देखते हैं useful यानि उपयोगी देखिए आप ये दो syllable है यूस इसमें हमें यू की आवाज आती है और full इसमें भी यू की आवाज आती है तो दो बार हमें यू की आवाज आ रही है इसमें दो syllables है और इसका अंत हो रहा है full में तो हमने इसका comparative कैसे बनाया more useful और superlative कैसे बनाया most useful वैसे ही hopeless यानि निराशा जनक तो इसमें भी आप देख सकते हैं कि दो syllables है hope में ओ की आवाज आती है और less में एक ही आवाज आती है तो इसके comparative बनाने के लिए हमने डाल दिया more hopeless और superlative बनाने के लिए most hopeless इसमें less में अंत हो रहा है ये दो syllable वाले शब्त फिर boring यानि उबाओ यानि कुछ ऐसी चीज जिसमें आपको मजा नहीं आता तो इसमें ing से अंत हो रहा है ये दो syllable वाला शब्त तो हमने इसका comparative बना दिया more boring और superlative बना दिया most boring यानि सबसे उबाओ सबसे ज्यादा उबाओ surprised यानि आश्चर या चकित तो इसका अंधोरा ed में और यह भी एक दो syllable वाला शब्त है तो अब इसमें हमने comparative बनाने के लिए जोड़ दिया more more surprised यानि और आश्चर या चकित और superlative बनाने के लिए जोड़ दिया most यानि most surprised यानि सबसे ज्यादा आश्चर या चकित अब हम देखेंगे adjectives जिनमें दो से अधिक शलेबलो होते हैं न में भी हम comparative बनाने के लिए more add करते है और superlative बनाने के लिए most add करते हैं कि तो difficult यानि मुश्किल में आप देख सकते हैं कि तीन इसमें आई का आवाज आता है फिर फी इसमें ए का आवाज आता है और कल्ट उसमें और का आवाज आता है एक आवाज तो आप देख सकते हैं कि इसका comparative हो गया more difficult और super relative हो गया most difficult यानि सबसे ज्यादा मश्किल फिर courageous यानि साहसी इसमें भी comparative हो गया more courageous यानि और भी साहसी और super relative हो गया most courageous यानि सबसे ज्यादा साहसी जैसे हमारे आर्मी वाले होते है अब कुछ शब्द है जिनमें कोई rule नहीं होता इनका comparison आपको याद करना होगा जैसे है good यानि अच्छा उसका comparative हो जाता है better यानि और अच्छा और super relative हो जाता है best यानि सबसे अच्छा वैसे ही bad यानि बुरा इसका comparative हो जाता है worse यानि और भी बुरा और super relative हो जाता है worst यानि सबसे बुरा तो आप देख सकते हैं इनमें कोई pattern नहीं है कोई नियम नहीं है तो इनके comparisons आपको याद करने होगे तो चलिए एक सारांश देख लेते हैं आज हमने क्या क्या सीखा उसका पोजिट्व टु केमपेरेट्व कैसे बनाते हैं अगर एक syllable का शब्द है तो generally हम अंत में e-a-r जोडते हैं अगर शब्द का अंत e में होता है तो generally हम अंत में r जोडते हैं अगर शब्द का अंद वाई में होता है, तो हम जनरली क्या करते हैं, वाई को आई से बगलते हैं, और अंद में इ-र जोड़ते हैं, अगर शब्द का अंद एक कॉंसोनेंट से होता है, और उस कॉंसोनेंट के पहले एक वोवल है, तो हम क्या करते हैं, कॉंसोनेंट को डबल क कर देता है और अंध में यह अल्गा देते हैं को हम क्या करते हैं पौजेटिव के पहले मोर लगा देते और अगर शब्द में दो से तो हम वापस प्वौजेटिव के पहले मौर लगा देते हैं कंपर इत FREकpetto बनाने के लिए हैं वैसे ही positive to superlative कैसे बनाते हैं एक syllable का शब्द हो तो अंत में est लगाते हैं अगर शब्द का अंत e में हो रहा हो तो हम generally अंत में st लगाते हैं अगर शब्द का अंत y में होता हो तो हम generally y को i से बदलते हैं और अंत में est लगाते हैं अगर शब्द के अंत में consonant हो और उस consonant के पहले एक vowel हो तो consonant को डबल कर दो और अंत में est लगाते हो अगर वो शब्द दो syllable का हो और उसका अंतोरा full, less, ing या ed में तो हम उसके पहले most लगाते हैं उसका superlative बनाने के लिए और अगर शब्द दो से अधिक syllable का हो तो वापस अंत में हम most अंत में नहीं शब्द के पहले हम most लगाते हैं उसका superlative बनाने के लिए और हमने अंत में कुछ irregular comparisons या improper comparisons देखे जिसमें कोई नियम नहीं होता है जो आपको याद करने होंगे तो चलिए आज के lecture की कुछ विद बाते करते हैं तो आज हम सिखेंगे colors के बारे में यानि रंगों के बारे में यानि आपको रंगों के हिंदी नाम तो पता होंगे इस इस part में मैं आपको उनके अंग्रेजी नाम बताता हूँ तो पहला color है blue यानि नीला तो हिंदी में जैसे आप नीला कहते है अंग्रेजी में उसे कहा जाता है blue वैसे ही पीला उसको हम अंग्रेजी में कहते है yellow हरे को हम अंग्रेजी में कहते है green सफेद को हम अंग्रेजी में कहते है white काले को हम अंग्रेजी में कहते है black बैंगनी को हम अंग्रेजी में कहते है परपल, लाल को हम अंग्रेजी में कहते है रेड, औरेंज को हम अंग्रेजी में कहते है नारंगी को हम अंग्रेजी में कहते है और बूरे को हम अंग्रेजी में कहते है ब्राउन तो ऐसे रंग हम commonly इस्तिमाल करते हैं या साधारन तोर पर यह सारे रंग हम इस्तिमाल करते हैं तो अब आपको पता है उनके अंग्रेजी नाम क्या है और आप रोज की बातचीत में यह अंग्रेजी नाम यूज या इस्तिमाल कर सकते हैं तो धन्यवाद आज के क्लास में इतना ही फिर मिलेंगे एक नए पार्ट के साथ